ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और अब शुरुआत करते हैं मूक बधिर समाचार की। दुनिया भर में corona virus के कहर के बीच योग गुरु Baba Ramdev ने corona virus की आयुर्वेदिक दवा बनाने का दावा किया है। patanjali के योग गुरु Baba Ramdev और आचार्य बालकृष्ण ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसका ऐलान किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ट्रायल में शामिल रहे वैज्ञानिक, डॉक्टर्स, रिसर्चर्स भी मौजूद रहे। corona virus को मात देने वाली इस आयुर्वेदिक दवा का नाम Coronil दिया गया है। इसको लेकर यह दावा किया गया है कि इसका 100 फीसदी लोगों पर सौ लोगों पर क्लिनिकल स्टडी की गई और उसमें पिचानवे लोगों ने हिस्सा लिया। तीन दिन में उनहत्तर प्रतिशत मरीज ठीक हो गए, जबकि सात दिन में सौ परसेंट मरीज ठीक हो गए। आचार्य बालकृष्ण ने कहा कि patanjali सेवा का दूसरा नाम है, ये शब्दों से नहीं कर्मों से झलकता है। Baba Ramdev का कहना था कि नेतृत्व हमें इनका ऊर्जा देता है, सृजन तो परमात्मा की कृपा है, हम तो निमित्त मात्र हैं। सत्रहवें दिन भी तेल के दामों में जबरदस्त इजाफा हुआ है। आज फिर पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े हैं। पेट्रोल पर 20 पैसे तो डीजल पर 55 पैसे की बढ़ोतरी हुई है, जिसके बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतें लगभग बराबर हो गई हैं। जहां पेट्रोल उन्नासी रुपये छिहत्तर पैसे प्रति लीटर हो गया है, तो वहीं डीजल उन्नासी रुपये चालीस पैसे प्रति लीटर मिलेगा। यानी कि पिछले सत्रह दिनों में पेट्रोल जहां आठ रुपये पचास पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है, वहीं डीजल की कीमत भी दस रुपये प्रति लीटर बढ़ गई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में यूं तो पिछले सत्रह दिनों में से अधिकतर दिन क्रूड ऑयल्स की कीमतों में नरमी का ही रुख रहा, लेकिन घरेलू बाजार में इसकी कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। राजधानी लखनऊ में कोरोना का ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है और अब इस महामारी की चपेट में सपा के वरिष्ठ नेता राम गोविंद चौधरी भी आ गए हैं। नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी की कोरोना जांच की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बढ़ते आगे, लखनऊ में सीएम योगी ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी अस्पताल का निरीक्षण किया और वहां की व्यवस्थाओं को देखा। इस दौरान उनके साथ कई मंत्री और अधिकारी मौजूद रहे। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन Uttar Pradesh और Uttrakhand की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।
टिफिन घर पे।